कक्षा दस की जो अध्याय हमारी दो है, जिसका नाम है बहुपद, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Polynomial. तो इसमें अपन द्विघात बहुपद के बारे में पढ़ रहे थे। किसके बारे में? द्विघात बहुपद। द्विघात बहुपद। तो ऐसा बहुपद जिसमें चरपद की अधिकतम घात कितनी हो, दो हो, उसको द्विघात बहुपद बोलते हैं। तो द्विघात बहुपद ये होता है जैसे a x square plus b x plus c. देखो ए को क्या बोलते हैं, एक्स स्क्वायर का गुणांक, बी को क्या बोलते हैं, एक्स का गुणांक, और सी को बोलते हैं अपन अचर पद। वापस रिपीट कर रहा हूँ, ये द्विघात बहुपद है। ए को बोलते हैं एक्स स्क्वायर का गुणांक, बी को बोलते हैं एक्स का गुणांक, और सी को बोलते हैं अचर पद। तो मैंने आपको बताया था जो शून्यकों का योग है, शून्यकों का योग, योग शून्य क्या होते हैं, इस द्विघात बहुपद के शून्यक होते हैं अल्फा और बीटा, ठीक है। शून्यकों का योग मतलब अल्फा प्लस बीटा, इसका सूत्र बताया था मैंने आपको माइनस बी अपॉन ए। ये माइनस का जो ये माइनस जो है ना, ये सूत्र का है, ठीक है। जो यहाँ पे जो बी का मान होगा उस चिन्ह के साथ लिखना है अपनों को, ठीक है। जैसे यहाँ माइनस है तो यहाँ एक और, और माइनस लिख के बी का मान लिखना है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, ये शून्यकों का योग का सूत्र है। और मैंने आपको बताया था शून्यकों का गुणनफल अल्फा बीटा, इसका सूत्र बताया था मैंने सी अपॉन ए, ठीक है। अब ये तो अपन पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी अपॉन ए और शून्यकों का गुणनफल जो है सी अपॉन ए, ये तो पढ़ चुके हैं। अब अपनों को ये शून्य ज्ञात करना है, ये अल्फा और बीटा का मान कैसे ज्ञात करना है। द्विघात बहुपद के क्या होते हैं, अधिकतम चरपद की अधिकतम घात होती है दो, ठीक है। द्विघात बहुपद में जो चरपद की अधिकतम घात होती है वो दो होती है, तो इसके शून्य का आते हैं दो, अल्फा और बीटा। अब इस अल्फा और बीटा का मान कैसे ज्ञात करें, तो इस अल्फा और बीटा का जो मान ज्ञात करने का एक सूत्र होता है जिसको श्रीधराचार्य बोलते हैं। तो शून्यक, ठीक है, शून्य ज्ञात करने अपनों को। अब देखो द्विघात बहुपद के शून्यक, शून्यक बोल दो, मूल बोल दो, या फिर आप हल बोल दो। द्विघात बहुपद के शून्यक, मूल, हल कौन कौन से, अल्फा कॉमा बीटा, ये होते हैं। तो द्विघात बहुपद के शून्यक, मूल, हल, अल्फा और बीटा का मान ज्ञात करने का सूत्र, ठीक है, जो सूत्र होता है का मान ज्ञात करने का इधर लिख देता हूँ सूत्र। ये जो सूत्र होता है ये श्रीधराचार्य सूत्र होता है, श्रीधराचार्य सूत्र, श्रीधराचार्य सूत्र। और ये होता है minus B plus minus under root B square minus four A C, four A C upon two A, minus B plus minus under the root B square minus four A C upon two A. ये श्रीधराचार्य सूत्र होता है। ये मूल हल शून्य कुछ भी बोल दो, जो अल्फा और बीटा का मान कैसे ज्ञात करेंगे उसका सूत्र होता है, ठीक है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देके समझाता हूँ, एग्जाम्पल से आप अच्छे से समझ पाओगे। देखो समझो, एक एग्जाम्पल है, क्वेश्चन है अपना द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस के शून्यक ज्ञात कीजिए, शून्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखो समझो, शून्य ज्ञात करने मतलब अपनों को क्या ज्ञात करना है, अल्फा और बीटा का मान ज्ञात करना है, बीटा का मान ज्ञात करना है ना। ये क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, ये मैं खुद ही लिख रहा हूँ ना, अल्फा और बीटा का मान ज्ञात करना है। अब देखो सबसे पहले तो मुझे बताओ एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होता है। एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है अपना ए, एक्स का गुणांक क्या होता है बी, और अचर पद क्या होता है अपना, अचर पद वो होता है अपना सी। अब मुझे बताओ इस समीकरण में ए का मान क्या है, तो आप बताओगे ए का मान एक्स स्क्वायर के आगे जो लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, इसका मतलब क्या है एक, तो ए का मान हो गया अपना एक। बी का मान कितना है, एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक कितना है सात, और अचर पद क्या है अपना सी, सी का मान कितना है दस। अब बस इस सूत्र में ये मान रख दो, तो देखो तो सूत्र में मान रख रहा हूँ, तो माइनस और बी, तो ये माइनस का चिन्ह तो माइनस, बी का मान कितना है, बी का मान है मेरा सात, तो ये सात, फिर ये प्लस माइनस, तो ये plus minus under root B, B क्या है मेरा सात, और बी का स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर माइनस फोर, ये फोर, ए का मान कितना है, ए का मान है मेरा एक, तो ये मैंने एक लिखा, और सी, सी का मान कितना है दस, तो ये मैंने लिखा दस अपॉन पूरे के पूरे के बटे में ये two into A, two into A, A का मान कितना है एक, तो एक, ठीक है। अब देखो इसको सोल्व करते हैं।
माइनस सात plus minus under the root, देखो सात का स्क्वायर का मतलब होता है सात का, सात की घात दो का मतलब होता है सात को कितनी बार गुणा करना है, दो बार। सात को सात से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, उनपचास। तो यहाँ मैंने लिखा उनपचास, ये माइनस का चिन्ह, देखो चार को एक से गुणा किया तो चार एकम चार, फिर चार को दस से गुणा करूँगा तो चार दही चालीस, ठीक है, अपॉन दो को एक से करूँगा तो दो एकम दो, ठीक है। अब आगे और सोल्व करते हैं इसको, ये माइनस सात प्लस माइनस, देखो उन पचास में से चालीस घटाऊंगा तो कितने बचेंगे, नौ अपॉन टू। अंडर रूट नौ का जो मान होता है वो ध्यान रखना तीन होता है। अंडर रूट नौ का मान किस कितना होता है, तीन। यदि नहीं आता अंडर रूट का मान निकालना तो देखो अंडर रूट के अंदर जो संख्या लिखी हुई है ना उसके अभाज्य गुणनखंड कर लो। तो नौ के अभाज्य गुणनखंड करूँगा तो नौ में किसका भाग जाएगा, तीन का, तीन तिया नौ और तीन तिया नौ, तीन एकम तीन। देखो इसमें दो का भाग तो जाएगा ही नहीं, तो दो के बाद कौन सी अभाज्य संख्या थी, तीन, तीन का भाग दिया तो तीन, नौ में तीन का भाग दिया तो तीन बार गया, फिर तीन में तीन का भाग दूंगा तो एक बार। अब तीन तीन कितनी बार आ रहा है, दो बार, तो यहाँ लिख दो अंडर रूट नौ की जगह तीन गुणा तीन, और जब दो एक ही संख्या दो बार आती है ना तो उसका मान क्या हो जाता है, ओनली एक संख्या। जैसे यहाँ से तीन बार, दो बार है ना ये तीन, तीन कितनी बार है, दो बार, तो यहाँ से एक तीन बाहर निकल जाएगा, तो अंडर रूट नौ का मान कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिखूंगा मैं माइनस सात प्लस माइनस अंडर रूट नौ की जगह कितना लिख दूंगा, तीन अपॉन दो, ठीक है। अब यहाँ से समझना, अब देखो एक बार तो मैं प्लस का चिन्ह लूँगा और एक बार माइनस का, मतलब इसको दो ऐसे लिखूंगा मैं, माइनस सात एक बार प्लस का चिन्ह प्लस तीन बटे दो, ठीक है। और एक बार लिखूंगा माइनस सात और नीचे माइनस का चिन्ह माइनस तीन बटे दो। अब देखो माइनस सात में तीन जोड़ूंगा तो देखो माइनस का, माइनस की संख्या बड़ी है, मतलब जो बड़ी संख्या क्या है अपनी सात, सात के आगे क्या चिन्ह लगाओ माइनस, तो चिन्ह तो आ जाएगा माइनस का। सात में से तीन घटा तो कितने आएंगे चार, और चार में किसका भाग देना है, दो का, चार में भाग देना है दो का, ठीक है। चार में दो का भाग दूंगा तो कितना आ जाएगा माइनस दो, तो एक मान तो आ गया अपना माइनस दो, माइनस सात और माइनस तीन कितने हो जाएंगे माइनस के दस, और माइनस के दस में दो का भाग दूंगा तो कितना आएगा माइनस के पाँच, ठीक है। तो अल्फा का मान आ गया माइनस दो और बीटा का मान कितना आ गया माइनस पाँच। आई होप आपको पूरा समझ में आएगा। एक बार मैंने प्लस का चिन्ह लिया, अब देखो यहाँ क्या करना है अपनों को, तीन में से सात घटाना है। तो देखो घटाने का तरीका होता है, एक संख्या के आगे माइनस का चिन्ह है और एक संख्या के आगे प्लस का चिन्ह है, तो घटाने का यह तरीका होता है कि एक संख्या के आगे माइनस का चिन्ह हो और एक संख्या के आगे प्लस का चिन्ह हो ना, तो अपन क्या करते हैं घटा देते हैं, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटा दो, तो सात में से तीन घटा दो, सात में से तीन घटाए तो कितने बचे चार। अब जो बड़ी संख्या कौन है, तीन है या चार है, सॉरी तीन है या सात है, तो आप बोलोगे सात है, तो बड़ी संख्या के आगे जो चिन्ह लगा हुआ है वही उत्तर का चिन्ह होगा अपना। तो बड़ी संख्या के आगे माइनस का चिन्ह है तो अपने उत्तर में भी किसका चिन्ह आएगा, माइनस का, ठीक है। अब देखो अल्फा, अल्फा का मान आ गया अपना माइनस दो और बीटा का मान आ गया मेरा माइनस पाँच। ऐसे निकालते हैं अल्फा और बीटा का मान। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब देखो यहाँ थोड़ा सा समझने वाली बात है, अब देखो मैं समझाता हूँ आपको अच्छे से। देखो समझना, अपनी समीकरण थी एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस, ठीक है। अब इसके जो दो मूल आए अपने, अल्फा और बीटा, अल्फा और बीटा। अल्फा का मान आया मेरा कितना आया, माइनस दो और माइनस पाँच। अल्फा का मान आया मेरा, अल्फा बराबर आ गया माइनस दो और बीटा बराबर आ गया माइनस पाँच। ये अपनों ने श्रीधराचार्य से निकाले, ठीक है, श्रीधराचार्य से निकाले। अब अपन देखें इसको ये सही निकाले या गलत निकाले, ठीक है। अब देखो इससे निकालते हैं शून्यकों का योग। शून्यकों का योग सूत्र क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा। शून्य का योग होता है minus B upon A, minus B upon A. अब देखो माइनस बी तो ये सूत्र का है माइनस, अब बी का मान कितना है, बी का मान है सात अपॉन ए का मान कितना है एक। तो अपनों ने इस समीकरण से ऐसे निकाला शून्य का माइनस बी अपॉन ए से, तो मेरा आ गया माइनस सात में एक का भाग दूंगा तो कितना आ जाएगा, ओनली सात, माइनस के सात आ जाएगा, ठीक है। अब देखो इन दोनों को जोड़ो, शून्य के जो निकाले ना इन दोनों को जोड़ो, अल्फा और बीटा को, अल्फा प्लस बीटा, इधर वालों को जोड़ो, तो माइनस दो में अपनों को जोड़ना है माइनस के पाँच, ठीक है। तो ये प्लस का चिन्ह इस माइनस से गुणा होगा तो किसका चिन्ह बन जाएगा, माइनस का। तो माइनस पाँच में माइनस पाँच जोड़े, माइनस पाँच में माइनस दो, दो जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस के सात। तो देखो इधर शून्य को अगर योग किया तो माइनस सात आया और इन दोनों को जोड़ा तो भी माइनस सात आया। अब अपना ये भी चेक कर लेते हैं शून्यकों का गुणनफल। तो शून्य का गुणनफल होता है अल्फा गुणा बीटा बराबर होता है सी अपॉन ए। तो सी का मान कितना है दस और ए का मान कितना है एक, मतलब दस में एक का भाग देंगे तो कितना आएगा, दस ही आएगा, ठीक है। अब इधर भी गुणा कर लेते हैं अल्फा और बीटा को, तो अल्फा का मान है माइनस दो, इसको गुणा करना है अपनों को किससे, माइनस पाँच से, ठीक है। तो माइनस को माइनस से गुणा करेंगे तो चिन्ह आ जाएगा प्लस का, और दो को पाँच से करेंगे तो पाँच दूना दस। मतलब अपनों ने श्रीधराचार्य से निकाले और दोनों अल्फा और बीटा को जोड़ा तो अपना माइनस सात आया, और वैसे भी अपनों ने अल्फा बीटा शून्य को का योग निकाला तो भी माइनस सात आया, और गुणा किया तो भी सात। तो इस तरीके आप दोनों को तरीकों को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, दोनों तरीकों से निकाल सकते हैं। पर देखो ये वाला सिंपल होता है, यदि शून्यकों का योग पूछा जाए तो डायरेक्ट आप एक, एक बार आप श्रीधराचार्य लगाओगे फिर उनको जोड़ोगे, उससे अच्छा है ना कि आप डायरेक्ट ये सूत्र का उपयोग करो, शून्यकों का योग पूछा जाए तो आप शून्य ना निकालो।
तो मैंने जो समझाया है आई होप आप पूरा क्लियरली समझ पाए होंगे। ठीक है, ये जो वीडियो था अच्छा था शून्य को शून्य निकालने का। ठीक है, तो आई होप ये वीडियो पूरा आपको समझ में आया होगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ अगले टाइप के साथ मिलते हैं। Thank you.